नमस्कार, आप देख रहे हैं HNlive और आज की इस रिपोर्ट में देखिए हिंदुस्तान में नहीं थम रहा islamophobia. जी हां, अरब देशों की कड़ी प्रतिक्रिया के बाद भी हिंदुस्तान में थमने का नाम नहीं ले रहा है islamophobia. एक के बाद एक मस्जिदों पे दावा ठोका जा रहा है। पिछले कुछ दिनों में हमने देखा किस तरह से ताजमहल पे, qutub minar पर और अलग-अलग मस्जिदों पे दावा ठोका गया। अभी फिर से कर्नाटका की Jama masjid पर vhp के कार्यकर्ताओं ने दावा ठोका है। vhp के कार्यकर्ताओं ने बाइक रैली निकाली, जबकि शहर में धारा 144 लागू था। धारा 144 का उल्लंघन करते हुए vhp के कार्यकर्ताओं ने बाइक रैली निकाली, जिसमें सबने भगवा गमछे पहने, भगवा पगड़ी लगाई, भगवा झंडे लिए और मस्जिद के पास जा रहे थे, मगर पुलिस ने उन्हें मस्जिद के पास जाने से रोक लिया। बजरंग दल के कार्यकर्ता ने न्यूज़ एजेंसी से कहा कि यहाँ पे पहले मंदिर था, ये हनुमान मंदिर था, इसको टीपू सुल्तान ने मस्जिद बना दिया, तो हमें यहाँ पे पूजा करने की इजाज़त चाहिए। अब देख लीजिए कि जो लोग जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं वो राम जी की और हिंदू धर्म की कैसी बेइज्जती कर रहे हैं। ये लोग, ये लोग ना हनुमान चालीसा जानते हैं पढ़ना, ना धर्म से इनका कोई लेना देना है। ये मस्जिदों को जा रहे हैं, कितनी बार कितनी दफ़ा ये मंदिर जाते होंगे। मंदिर जाते तो कुछ भला भी होता है, ये मस्जिद क्यों जा रहे हैं? रोज़ाना एक न एक मस्जिद पे ये दावा ठोकते हैं जाकर, दंगा फसाद देश में भड़काने की पूरी इनकी साजिश है, पूरी इनकी नीति है। देख लीजिए विजुअल्स हम आपको दिखाते हैं।